Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, रीट शिक्षक भर्ती 2020 हेतु जो अलग-अलग सब्जेक्टों की टेस्ट सीरीज चालू कर रखी है, उसमें आपके लिए आज पर्यावरण मॉडल टेस्ट पेपर नंबर 4 लेकर आया हूं। तो बिल्कुल शानदार 30 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे साथियों। देखिए, पर्यावरण आपके लेवल 1 वालों के लिए है, तो ये लेवल 1 वालों को ही वीडियो ये देखना है साथियों। बिल्कुल सिलेबस के अनुसार आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके कुछ समय बाद ही आपको साइकोलॉजी का वीडियो भी मिल जाएगा पूरे 30 प्रश्नों वाला, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखें साथियों। बहुत ही शानदार क्वेश्चन वहां पर भी आपको मिलेंगे। वो वीडियो आपके लेवल 1 और लेवल 2 दोनों के लिए बेहद उपयोगी रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं मित्रों इस वीडियो को। आपका प्रथम क्वेश्चन है, एटीएम का पूरा रूप है automated teller machine, all time money, automated transfer machine और ऑडिट टेलर मशीन। देखिए, एटीएम का पूरा नाम आपको यहाँ पर बताना है साथियों। एटीएम का पूरा नाम इनमें से क्या है? तो अगर हम बात करें, एस से आपके बनता है ऑटोमेटेड, टी से आपके बनता है टेलर और एम से बनता है आपके मशीन, मतलब ऑटोमेटेड टेलर मशीन इसका पूरा नाम होता है साथियों। तो प्रथम विकल्प आपका सही है यहाँ पर प्रश्न संख्या 1 में। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन देखेंगे साथियों, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? पोलैंडर ने, एडवर्ड जेनर ने, माइसर ने और हेंसन ने। देखिए, अगर हम बात करें चेचक के टीके की खोज की, तो इसको करने वाले थे मित्रों एडवर्ड जेनर। कौन थे? Edward Jenner. विकल्प नंबर 2 आपका यहाँ पर बिल्कुल शुद्ध और सही आंसर है साथियों। प्रश्न 3 देखेंगे मित्रों, तीसरा क्वेश्चन है, प्रश्न को समझिए और फिर आंसर दीजिएगा। दक्षिण भारत के संदर्भ में कौन सा तत्व ठीक नहीं है? विकल्प 1 है, यह दैनिक तापांतर कम होता है यहाँ पर, यहाँ वार्षिक तापांतर कम होता है, यहाँ तापमान सारा वर्ष ऊंचा रहता है और यहाँ जलवायु विषम पाई जाती है। तो देखिए मित्रों, दक्षिण भारत की अगर हम बात करें तो दक्षिण भारत के जो राज्य हैं उन वो सभी इसमें आ जाएंगे साथियों। और यहाँ पर प्रथम, दूसरा और तीसरा ये तीनों विकल्प तो बिल्कुल सही है दक्षिण भारत के संबंध में, लेकिन जो जहाँ यहाँ की जलवायु है वो विषम नहीं है साथियों, यहाँ एक समान जलवायु पाई जाती है, इसलिए आपका चौथा विकल्प इसमें सही है प्रश्न संख्या 3 में। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, प्रश्न 4 है, लेक किलर कहा जाता है किसको कहा जाता है साथियों? Lake killer, very important question, लिख लीजिए इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से। विकल्प है आपके सामने ग्लोबल वार्मिंग को, ओजोन गैस को, अम्ल वर्षा को और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि को। तो साथियों लेक किलर इनमें से किसको कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों लेवल एक पर्यावरण के लिए। तो याद रखिएगा मित्रों, लेक किलर अम्ल वर्षा को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? अम्ल वर्षा को। और अम्ल वर्षा कब होती है मित्रों? जब आपका जो वायुमंडल है अत्यधिक प्रदूषित हो जाता है। तो आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर सही रहेगा साथियों प्रश्न संख्या चार में। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, प्रोटोजोआ जनित रोग नहीं है, मलेरिया, पेचिश, काला अजार और डेंगू। तो साथियों देखिए, काला अजार नहीं है, काला ज्वार है ये। तो मित्रों देखिए यहाँ पर प्रश्न संख्या पाँच में सही आंसर जो है वो रहेगा आपका डेंगू। डेंगू वाला जो विकल्प है ये प्रोटोजोआ जनित रोग नहीं है। देखिए आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सा रोग विषाणु जनित है, कौन सा रोग जीवाणु जनित है, कौन सा प्रोटोजोआ जनित है। तो आपको इन तीनों से होने वाले जो मुख्य मुख्य रोग है आपको वो याद रखना है साथियों। चौथा विकल्प यहाँ सही है, डेंगू आपके प्रोटोजोआ जनित नहीं है बल्कि ये विषाणु जनित रोग है साथियों। तो चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या पाँच में। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, देश में नम भूमिया नियम 2010 कब बनाए गए? एक अप्रैल 2010, 4 जून 2010, 5 सितंबर 2010 और 4 दिसंबर 2010। तो साथियों अगर हम बात करें कि देश में जो नम भूमियों से संबंधित नियम हैं वो 2010 में कब बनाए थे, तो साथियों इसका सही आंसर होता है 4 दिसंबर 2010 को। आपका चौथा विकल्प सही है साथियों, 4 दिसंबर 2010 को देश में नम भूमि नियम बनाए गए। नेक्स्ट सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे साथियों। देखिए सातवां क्वेश्चन है आपका, मारवाड़ में दामनी क्या है? ओढ़नी का एक प्रकार, सिंचाई करने का औजार, एक राजस्व कर और कलात्मक जूतियाँ। तो साथियों दामनी, मारवाड़ के अंतर्गत जो दामनी शब्द है इसका प्रयोग किस लिए किया जाता है? साथियों इसका प्रयोग किया जाता है, यह एक ओढ़नी का प्रकार है। क्या है ये? एक ओढ़नी का प्रकार है मारवाड़ में, जिसको दामनी के नाम से जाना जाता है। तो प्रथम विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या सात में। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों, राजस्थान के प्रथम औद्योगिक नीति कब घोषित हुई थी? राजस्थान में प्रथम औद्योगिक नीति 17 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, चौबीस जून 1978, 18 दिसंबर 1980 और 15 जून उन्नीस सौ इक्यानवे। तो साथियों आठवें क्वेश्चन का आपको सही आंसर देना है कि राजस्थान में प्रथम औद्योगिक नीति कब घोषित हुई थी। राइट आंसर बताइए साथियों आठवें प्रश्न का।
साथियों, इसका जो सही आंसर निकल कर आता है कि राजस्थान में प्रथम औद्योगिक नीति कब घोषित हुई थी, तो वो है आपके 24 जून 1978 को। कब घोषित हुई थी साथियों? 24 जून 1978 को औद्योगिक नीति प्रथम बार घोषित हुई थी। तो विकल्प नंबर दो आपका यहाँ पर सही है साथियों, बिल्कुल सिलेबस के अनुसार ही मैंने ये पेपर बनाया है यहाँ पर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन उठाए हैं वो बहुत ही अच्छे लेवल के हैं। आप तीस में से पच्चीस क्वेश्चन करिए साथियों, मतलब तैयारी बहुत ही शानदार है आपकी। प्रश्न है नौ, श्री बलवंत राय मेहता समिति की स्थापना कब की गई? जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन, जून उन्नीस सौ अट्ठावन, जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन और जून उन्नीस सौ सत्तावन। तो साथियों देखिए, अगर हम बात करें बलवंत राय मेहता समिति की, तो इसकी स्थापना तो उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी, तो यहाँ दूसरा और पहला विकल्प तो गलत है। अब उन्नीस सौ सत्तावन में कब की गई इसकी अगर बात की जाए तो वो की गई थी जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में, मतलब यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प जो है वो सही हो जाएगा प्रश्न संख्या नौ में। साथियों दसवां क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर दस है, ऊनी वस्त्र का रेशा होता है प्रोटीन युक्त व कठोर, वसायुक्त व कठोर, ये कठोर है थोड़ा मिस्टेक है ना, प्रोटीन युक्त व कोमल और वसायुक्त व कोमल। तो साथियों जो ऊनी वस्त्र का रेशा होता है उसमें प्रोटीन होता है, न कि वसा होती है। तो यहाँ दूसरा और चौथा विकल्प तो सही गलत हो गया। अब ऊन के वस्त्र कोमल होते हैं या कठोर होते हैं, तो साथियों आपका आंसर रहेगा कोमल होते हैं, मतलब आपका तीसरा विकल्प सही है। ऊनी वस्त्र का रेशा कैसा होता है? प्रोटीन युक्त होता है और कोमल होता है साथियों। तीसरा विकल्प सही रहेगा मित्रों प्रश्न संख्या दस में। नेक्स्ट ग्यारहवां प्रश्न देखेंगे साथियों। ग्यारहवां प्रश्न है, मधुमुख मधुमक्खियां पालने का कर्म कहलाता है। क्या कहते हैं जो लोग मधुमक्खियां पालते हैं उसको? पिसीकल्चर, एपीकल्चर, सेरीकल्चर और एक्वाकल्चर। देखिए लोग जो मधुमक्खियां पालते हैं साथियों इसको कहा जाता है एपीकल्चर। क्या कहा जाता है इसको? एपीकल्चर। तो ये ऐसे जो शब्द है इनको आपको अच्छी तरह से इन सभी का ज्ञान होना जरूरी है मित्रों, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली जब पूछ लिया जाएगा और नहीं याद है तो क्वेश्चन आप गलत कर दोगे। एपीकल्चर मधुमक्खियां पालना ये कहलाता है। दूसरा विकल्प सही है यहाँ पर प्रश्न ग्यारह में। नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, पदार्थ की वह अवस्था जिसमें उसके कणों के मध्य अंतराण्विक बल न्यूनतम होता है कहलाती है। गैस, ठोस, द्रव, द्रव एवं गैस दोनों में। देखिए उनके कणों के मध्य अंतराण्विक बल न्यूनतम, न्यूनतम मतलब सबसे कम हो। तो साथियों सबसे कम आणविक बल होता है अंतराण्विक बल गैसीय अवस्था में, और सबसे ज़्यादा अंतराण्विक बल होता है आपके ठोस अवस्था में साथियों। तो इसलिए प्रथम विकल्प आपका यहाँ पर सही है प्रश्न संख्या 12 में। नेक्स्ट है तेरहवां क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, राज्य के राज्यपालों को कौन नियुक्त करता है? प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति और मुख्य न्यायाधीश। तो साथियों राज्य कोई सा भी हो उसके जो राज्यपाल है इनकी नियुक्ति हमेशा राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा ही राज्यपालों की नियुक्ति हमेशा की जाती है। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न संख्या तेरह में। नेक्स्ट प्रश्न चौदह पे आते हैं मित्रों, 1930 में लागू किए गए प्रश्न को समझिए, शारदा एक्ट को 2006 में समाप्त कर, जब उसको 2006 में समाप्त कर दिया गया तो उसके स्थान पर कौन सा अधिनियम बनाया गया? बाल विवाह अधिनियम, बाल विवाह निरोध अधिनियम, बाल विवाह एवं दहेज प्रतिषेध अधिनियम और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों देखिए 1930 में जो शारदा एक्ट लागू किया गया था उसको 2006 में समाप्त कर दिया और उसकी जगह एक नया अधिनियम बनाया गया जिसको कहा जाता है बाल विवाह निरोध अधिनियम, जिसकी स्थापना कब की गई? 2006 में। तो विकल्प नंबर दो यहाँ पर आपका सही आंसर है साथियों प्रश्न संख्या चौदह में। तो मित्रों आ गए हम प्रश्न नंबर पंद्रह पर। पंद्रहवा क्वेश्चन आपका आता है, इनमें से कौन सा युग्म असंगत है? असंगत का मतलब होता है कि भाई कौन सा गलत है, जो आपको लगता है कि यार ये मैच नहीं कर रहा है वही आपका आंसर रहेगा। विकल्प एक है पुष्कर मेला कार्तिक पूर्णिमा को लगता है, दूसरा विकल्प है कैला देवी का मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी को लगता है, तीसरा है गणेश मेला भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को लगता है और चौथा विकल्प है महावीर जी का मेला कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। तो साथियों देखिए अगर हम प्रथम विकल्प को देखें तो बिल्कुल पुष्कर मेला आपके कार्तिक पूर्णिमा को ही लगता है, केला देवी का मेला दूसरा विकल्प चैत्र कृष्ण अष्टमी को ही लगता है, गणेश जी का मेला भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को ही लगता है, लेकिन जो महावीर जी का मेला है साथियों ये कार्तिक पूर्णिमा को नहीं लगता है और ये क्या है, असंगत है। अतः आपका यहाँ पर चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या पंद्रह में। नेक्स्ट सोलहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे साथियों, तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह को। देखेंगे मित्रों, राजस्थान में अधिकांश वन किस भाग में पाए जाते हैं? पूर्वी भाग, दक्षिण एवं पूर्वी, दक्षिण पूर्वी भाग, मध्यवर्ती भाग और उत्तर पूर्वी भाग। तो साथियों देखिए मध्य मतलब बीच में तो राजस्थान में वन ज़्यादा है नहीं, उत्तर पूर्व में नहीं है, सिर्फ पूर्व में नहीं है, बल्कि दक्षिण और दक्षिण पूर्व भाग में सबसे ज़्यादा वन राजस्थान में है साथियों। तो दूसरा विकल्प आपका यहाँ सही है प्रश्न संख्या सोलह में।
नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन देखेंगे, प्रोटीन क्रांति का संबंध किससे है? शहद के उत्पादन से, चावल के उत्पादन से, दालों के उत्पादन से और अंडे के उत्पादन से। तो साथियों यहाँ पर आप देखिए शहद और चावल तो आप गलत कर दोगे, लेकिन दोनों में कंफ्यूज हो सकते हो, दालों के या अंडे के, किसके उत्पादन से इसका संबंध है? तो साथियों प्रोटीन क्रांति का संबंध आपके दालों के उत्पादन से है। किसके उत्पादन से है? दालों के उत्पादन से। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर आपका सही आंसर है। नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन देखेंगे, प्रकाश गमन करता है सदैव सरल रेखा में, वक्र रेखा में, जिगजैग रेखा में और वृत्ताकार में। देखिए प्रकाश हमेशा ही सदैव ही सीधी रेखा में गमन करता है। जब अगर रेखा सीधी है तो बिल्कुल उसमें प्रकाश गमन कर सकता है, लेकिन अगर कोई टेढ़ी बीच में कोई अवरोध आ जाता है तो फिर प्रकाश वहां नहीं जा पाता है साथियों। तो आपका प्रथम विकल्प यहाँ सही है प्रश्न संख्या 18 में। नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन देखते हैं मित्रों। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भोजन में लोह तत्व की कमी से होने वाला रोग है। कि जब भोजन में लोह तत्व नाम लोह तत्व की कमी हो जाती है तो उनसे कौन सा रोग होने की संभावना बढ़ जाएगी? मधुमेह, गठिया, एनीमिया और कैंसर। तो साथियों देखिए, जब भोजन में लोह तत्व की कमी रहेगी तो वहाँ पर आपके खून की कमी या एनीमिया नामक रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि जो साथियों एनीमिया है इसको अलग-अलग प्रकार का, कई प्रकार का ये होता है मित्रों। एक बार तो ये आपको याद होना चाहिए कि एनीमिया सिर्फ ऐसा नहीं है कि जिसको भी खून की कमी होगी तो एनीमिया हो गया और वो मर जाएगा, नहीं, उसको दूर किया जा सकता है। इसके अलग-अलग प्रकार होते हैं साथियों, लेकिन कई क्रिटिकल जो सिचुएशन होती है वहाँ पर व्यक्ति की मृत्यु भी इससे हो सकती है। तो आपका तीसरा विकल्प यहाँ सही है प्रश्न संख्या 19 में। नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण हेतु देश में स्थापित उपभोक्ता आयोग है। सिविल न्यायिक व्यवस्था, अर्ध न्यायिक व्यवस्था, पूर्ण न्यायिक व्यवस्था और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए उपभोक्ता को संरक्षण प्रदान करने हेतु भारत में उपभोक्ता आयोग है अर्ध न्यायिक व्यवस्था, जिसकी त्रिस्तरीय व्यवस्था है साथियों। कि कौन कितनी स्तरीय? त्रिस्तरीय, मतलब तीन स्तरों पर आप शिकायत को दर्ज करा सकते हो। शिकायत आपकी सुनवाई नहीं होती है तो तीन स्तर तक आप जा सकते हो साथियों। तो दूसरा विकल्प आपका सही है, इसको अर्ध न्यायिक व्यवस्था के अंतर्गत रखा जाता है। प्रश्न है 21 पे आते हैं, सीएनजी का पूरा ना, पूरा रूप है या पूरा नाम है? Common national gas, compressed natural gas, common natural gas और सर्टिफाइड नेचुरल गैस। देखिए सीएनजी जिसको हिंदी में संपीड़ित प्राकृतिक गैस के नाम से जाना जाता है साथियों, लेकिन इंग्लिश में इसको कहा जाता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। दूसरा विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न संख्या 21 में।
कंप्रेस्ड वही संपीड़ित, नेचुरल मतलब प्राकृतिक और गैस का मतलब वही है, ठीक है। तो आपका दूसरा विकल्प यहाँ सही है। प्रश्न 22 पे आते हैं साथियों, बादला नामक पानी का बर्तन कहाँ प्रसिद्ध है? जोधपुर, जैसलमेर, सिरोही और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों देखिए, इनमें से कोई नहीं वाला तो आप हटा देते हो कई जगह। अब जोधपुर, सिरोही और जैसलमेर तीन चीजें हैं और बादला नामक जो पानी का बर्तन है ये प्रसिद्ध है साथियों जोधपुर में। कहाँ पर? जोधपुर। प्रथम विकल्प सही है, जोधपुर का बादला नामक पानी का बर्तन प्रसिद्ध है। तो प्रश्न संख्या 22 में प्रथम विकल्प आपका सही आंसर है। नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, संघनन में होता है, क्या होता है संघनन में? जल का वाष्पीकरण, जल का बर्फ बनना, जलवाष्प का जल की छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तन और जल का ओले के रूप में गिरना। तो साथियों संघनन का मतलब क्या होता है, राइट आंसर बताएं प्रश्न संख्या 23 में। तो मित्रों संघनन का सीधा सा अर्थ लिया जाता है कि जो जलवाष्प का जल की छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तन होना, जो जलवाष्प है वो जब छोटी छोटी बूंदों में परिवर्तित हो जाता है तो ये संघनन की प्रक्रिया का ही एक उदाहरण है साथियों। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर आपका सही आंसर है 23 में। नेक्स्ट चौबीसवें क्वेश्चन देख पे आते हैं मित्रों, भारत के बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट होते हैं पश्चिमी घाट, पूर्वी Himalaya, Indo Burma biodiversity hot spot और उपयुक्त सभी। तो साथियों भारत के बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट की यदि बात करें तो पश्चिमी भी घाट भी है, पूर्वी हिमालय भी है, Indo Burma biodiversity hot spot भी है, मतलब उपयुक्त सभी वाला जो विकल्प है वो यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा 24 क्वेश्चन में। नेक्स्ट पच्चीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न 25 है, मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला इनमें से कौन सी है? किसको जैव रासायनिक प्रयोगशाला के नाम से जाना जाता है मनुष्य के शरीर में? आमाशय को, यकृत को, आंत्र को और वृक्क को। तो साथियों जैव रासायनिक प्रयोगशाला कहते हैं यकृत को। किसको कहते हैं मित्रों? यकृत को ही जैव रासायनिक प्रयोगशाला के नाम से जाना जाता है। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है साथियों 25 में। नेक्स्ट प्रश्न 26 पे आते हैं साथियों, पर्यावरण अध्ययन में आगमन विधि किस शिक्षण सूत्र का पालन करती है? अज्ञात से ज्ञात की ओर, नियम से उदाहरण की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर और उपरोक्त सभी। तो देखिए अज्ञात से ज्ञात ये बिल्कुल गलत है और नियम से उदाहरण ये भी गलत है, ये तो निगमन के थोड़े मुझे उदाहरण लग रहे हैं, लेकिन जो विशिष्ट से सामान्य की ओर है ये आगमन विधि का ही शिक्षण सूत्र है साथियों। तो विकल्प नंबर जो तीन है वो यहाँ पर आपका सही आंसर रहेगा प्रश्न संख्या 26 में। क्लियर है सभी के ये प्रश्न भी साथियों।
अगला ट्वेंटी सेवन सत्ताईसवां क्वेश्चन देखेंगे। दैनिक पाठ योजना का अंश नहीं है, प्रस्तुतिकरण, प्रस्तावना, उद्देश्य कथन और गृह कार्य। तो साथियों दैनिक पाठ योजना जो बच्चों को हम जिसके माध्यम से पढ़ाते हैं, जिस उद्देश्य को बना करके, तो वहाँ पर हम प्रस्तुतिकरण भी करते हैं, प्रस्तावना भी करते हैं, उद्देश्य कथन भी कहते हैं, लेकिन गृह कार्य ये दैनिक पाठ योजना के अंतर्गत नहीं लिखा जाता है साथियों। इसलिए आपका जो चौथा विकल्प है वो इसका सही आंसर है प्रश्न संख्या 27 में। नेक्स्ट है अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर 28। देखिए कई लोग हैं जो इस क्वेश्चन में कहेंगे कि सर ये चारों ही चीज़ें होती है उसमें, लेकिन गृह कार्य को दैनिक पाठ योजना का अंश नहीं माना गया है। प्रश्न 28 है, प्राथमिक स्तर पर छात्रों को पर्यावरण की शिक्षा देनी चाहिए, व्याख्यान विधि द्वारा, खेल विधि द्वारा, खोज विधि द्वारा और इनमें से कोई नहीं। तो आप इनमें से कोई नहीं तो हटा दीजिए, व्याख्यान विधि भी हटा दीजिए, क्यों? क्योंकि प्राथमिक स्तर पर छोटे-छोटे बच्चे हैं। अब खोज विधि क्या वो खुद ही खुद ही खोज करके शिक्षा प्राप्त कर लेंगे? नहीं साथियों, खेल खेल के माध्यम से आप पर्यावरण की शिक्षा उनको आसानी से दे सकते हो। मतलब विकल्प नंबर 2 आपका यहाँ पर सही आंसर है प्रश्न संख्या 28 में। नेक्स्ट है उनतीसवां क्वेश्चन और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है साथियों, प्रक्षेपित सामग्री नहीं है, जादुई लालटेन, OHP, चलचित्र और ग्राफ। देखिए मैजिक लैंटर्न भी प्रक्षेपित है, OHB ओवरहेड प्रोजेक्टर या सिरो प्रक्षेपी यंत्र भी प्रक्षेपी है, चलचित्र भी प्रक्षेपित है, लेकिन जो ग्राफ है ये प्रक्षेपित नहीं है बल्कि ये अप्रक्षेपित सामग्री है। कौन सी है ये? अप्रक्षेपित। तो मतलब यहाँ पर आपका जो चौथा विकल्प है ग्राफ वाला, वो अप्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आ जाएगा। बाकी दृश्य श्रव्य आपसे पूछा नहीं है, यहाँ पर प्रक्षेपित पूछा है साथियों, इसलिए चौथा विकल्प सही है। और आज का अंतिम तीसवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों, बहुत ही जल्द आपके वैकेंसी आने वाली है। मुझे वापस लगता है कि लोगों ने वापस पढ़ना कम कर दिया है, कम कर दिया है, ठीक है। ऐसा जो एकदम वो आग लगी थी वो आग आप लोगों में नहीं रही है साथियों, तो आग लगा कर रखना पड़ेगा आपको जितने टाइम तक आपके तैयारी जारी रखनी है। मित्रों आज का अंतिम क्वेश्चन देखने से पहले वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूले, अच्छा लगता है तो। तीसरा और अंतिम क्वेश्चन है, अनुसंधान विधि का आविष्कार किसने किया? डाल्टन, आर्मस्ट्रॉन्ग, ब्लूम और जॉन ड्यूवी। तो मित्रों अनुसंधान या खोज विधि का आविष्कार करने वाले थे आर्मस्ट्रॉन्ग। दूसरा विकल्प सही है आपका प्रश्न संख्या 30 में। सुबह 8 बजे बिल्कुल तैयार रहना है आपको साइकोलॉजी के टेस्ट के लिए, बेहद ही अच्छे और महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे साथियों। तो मिलते हैं सुबह 8 बजे, वापस आपसे जरूर मुलाकात होगी साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए, मिलते हैं बहुत जल्द।